हेलो एवरीवन, आज की video में हम एक और नया paragraph लेके आए हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि हम रोज़ एक एक नया paragraph पढ़ते हैं और जो भी इम्पोर्टेंट वर्ड उस paragraph के अंदर use किए जाते हैं हम उनकी हिंदी को भी जानते हैं। इससे आपकी वोकेबलरी भी बढ़ती है और आपका इंग्लिश के प्रति अपना इंटरेस्ट भी बढ़ता है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पूरा टॉपिक है रविन्द्रनाथ टैगोर के ऊपर। आज हम पूरी video में किसके ऊपर पढ़ेंगे? रविन्द्रनाथ टैगोर के ऊपर। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। पहली लाइन है, Rabindranath Tagore was born in Calcutta in 1861। Rabindranath Tagore का जन्म हुआ कहाँ पर? बॉर्न, बॉर्न उनका जन्म हुआ कहाँ पर? कलकत्ता। इन 1861। कौन से सन में उनका जन्म हुआ? कलकत्ता में 1861 में उनका जन्म हुआ रविन्द्रनाथ टैगोर का। He was well known educationist, writer, artist and poet. और वह किसके लिए जाने जाते थे? वेल नाउ, वेल नाउ यानी कि अच्छी तरीके से वह जाने जाते थे किस चीज के लिए? एजुकेशनिस्ट, अपनी शिक्षा के लिए। राइटर, राइटर यानी कि अपने लेख, यानी कि वह लेखक भी थे। आर्टिस्ट, आर्टिस्ट यानी कलाकार, वह क्या थे? कलाकार भी थे और वह कलाकारी के लिए जाने जाते थे। एंड पोएट, पोएट यानी कवि, वह क्या थे? कवि भी थे। He founded a school at Shanti Niketan near Bolpur in 1901। और उन्हें एक स्कूल मिला, कौन सा स्कूल था वह? शांति निकेतन। और वह किसके पास था? नियर बोलपुर। इन 1901 में उन्हें यह स्कूल मिला। Gitanjali in his best known collection of poem. और जो गीतांजलि उनकी जो कविता थी वेल नाउ कलेक्शन, वह उनकी सबसे अच्छी कविताओं में जो कविता थी वह कौन सी थी? गीतांजलि। और वह उनकी सबसे अच्छी कविता थी। Which he wrote in 1910। और उन्होंने उसे कब लिखा था? रोट, रोट यानी कि लिखा था, कौन से सन में लिखा था? 1910 में उन्होंने उस कविता को लिखा था। He was also awarded the Nobel Prize. He was also awarded the Nobel Prize. Awarded, awarded यानी कि सम्मानित करना। और उन्हें किससे सम्मानित किया गया? नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया। In literature for this work. उन्हों-, उनको सम्मानित किया गया किससे? नोबेल प्राइज से। किस क्षेत्र में? लिटरेचर, लिटरेचर यानी कि साहित्य के क्षेत्र में उनके काम के प्रति उन्हें सम्मानित किया गया किससे? नोबेल प्राइज से। इन नाइनटीन, इन 1913 में उन्हें कौन से सन में सम्मानित किया गया? 1913 में। He was the first Indian to receive the Nobel Prize in literature. वह पहले भारतीय थे जिन्हें रिसीव किया किसको? नोबेल प्राइज को। किस डायरेक्शन में, किस क्षेत्र में उन्होंने, उन्हें यह नोबेल प्राइज मिला था? लिटरेचर, यानी कि साहित्य में वह पहले भारतीय थे जिन्हें नोबेल प्राइज मिला था। हाउएवर, परंतु इसके बाद in 1919 he surrender the title in protest against the Jallianwala Bagh massacre. यानी कि जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वहां पर क्या उन्होंने सरेंडर यानी कि आत्मसमर्पण कर दिया अपना। इन पंजाब, जो कहाँ पंजाब के अमृतसर में हुआ था।
He show his love for the nation. So यानी कि दिखाना, वह यह दिखाता है लव, उनका प्यार दिखाता है किसके प्रति, नेशन, अपने देश के प्रति उनका प्यार दिखता है यहाँ से। He also inaugurated inaugurated the Visva Bharati University in 1921। Visva Bharati University, और उन्होंने किसकी शुरुआत की? विश्व भारतीय यूनिवर्सिटी। यहाँ पर उन्होंने 1921 में विश्व भारती यूनिवर्सिटी की शुरुआत की। He is still remembered for his marvellous he is still remembered for his marvellous works in literature. और वह क्या है, आज भी या, याद की जाती है अप, अपनी किसके लिए, अपनी उस उस कामयाबी, अपनी उस योग्यता योग्यता के लिए कौन से क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में अपनी इन उन कामयाबियों के लिए वह आज भी जाने जाते हैं। He died in Calcutta in 1941। और उनकी मृत्यु कब हो गई? डाइड यानी कि उनकी मृत्यु हो गई कहाँ पर? कलकत्ता में। कौन से सन में? 1941 में। बट किंतु he has become immortal in the pages of literature. और वह लेकिन परंतु क्या है, इमोर्टल, इमोर्टल, इमोर्टल यानी कि अमर, लेकिन वह आज भी अमर हो गए कौन से पेजेस में? In the page of literature, साहित्य के पेजों में वह आज भी क्या हो गए, इमोर्टल यानी कि अमर हो गए। His concept about education are still practice, और जो उनका कॉन्सेप्ट था किसके लिए, एजुकेशन में, वह आज भी स्टेबल यानी कि प्रैक्टिस में है, आज भी वह चल रहा है। And have become an integral have become an integral part of educational system in India. और वह आज भी क्या है, इंटीग्रल यानी कि महत्वपूर्ण हिस्सा है किसका, हमारे एजुकेशन सिस्टम का। आज भी इंडिया के, भारत के एजुकेशन सिस्टम का वह एक महत्वपूर्ण हिस्सा, महत्वपूर्ण अंग है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आज यहीं पर हम एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट की अब।